Hello everyone, welcome to True IAS and PCS. Continue करते हैं अपनी National Income की डिस्कशन को। हम लोग बात करेंगे पर कैपिटा इनकम के बारे में। पर कैपिटा इनकम ये इंडिकेट करता है कि एवरेज इनकम एक पर्सन की एक पर्टिकुलर गिवन एरिया में और गिवन पीरियड ऑफ टाइम में पर्सन ने अर्न कितनी करी। यानी कि ये जो पर कैपिटा इनकम होती है एक एक इंडिविजुअल हेड ऑफ इनकम होती है। यानी कि अगर आपके परिवार में पांच लोग हैं और उनमें से तीन कमाने वाले हैं तो तीनों की एक एक तीनों लोगों की अलग अलग इनकम को करके अगर देखा जाए तो वो पर कैपिटा इनकम होगी। यानी कि ए पर्सन की इनकम उसकी पर कैपिटा इनकम, बी की उस पर कैपिटा इनकम और सी की उसकी पर कैपिटा इनकम, और तीनों की कंबाइंड। परिवार में टोटल पांच लोग हैं, कमाने वाले तीन लोग हैं, बाकी दो छोटे हो सकते हैं या फिर बुजुर्ग हो सकते हैं, जो भी हैं। तो ये बनेगी टोटल पर कैपिटा इनकम ए की, बी की और सी की फैमिली इनकम। ठीक है, ये चीज हमें पता है। For a nation nominal per capita income क्या होती है? नेशनल जो National Income होती है एनएनपी एट एफसी, अगर आप उसको करंट प्राइसेस या करंट प्राइसेस पर कैलकुलेट करो और फिर टोटल पॉपुलेशन से अगर आप उसको डिवाइड कर दो तो वो आपके पास आ जाती है nominal per capita income. Real per capita income calculate करी जाती है इन्फ्लेशन को, महंगाई को एडजस्ट करते हुए नॉमिनल पर कैपिटा इनकम से। इंडिया में nominal nominal per capita income current prices पर, उसके लिए हमारे पास अलग अलग आंकड़े हैं। 1950 से 51 के टाइम पर वो थी 7513 रुपीस, ये आपको याद करना है, ये इंपॉर्टेंट है। 2011-12 में वो थी 63,460 रुपीस, इसको भले ही याद ना करो, शुरू में कितनी थी फर्स्ट फाइव ईयर प्लान के टाइम पर और अभी कितनी है, ठीक है, 1,50,326। आप बस शुरू वाली को याद कर लो, कोई टेंशन वाली बात नहीं है, आप ये दोनों को भले ही अवॉइड कर दो। लेटेस्ट इकोनॉमिक सर्वे जो आएगा उसमें हमें और इसका रिफाइंड फिगर मिल जाएगा। और यहां पर देख रहे हो ए ई, ए ई का मतलब क्या था? अब देखो, अब ऐसी चीजें आपको उस पर एडवांस एस्टिमेट, ये चीजें आपको अब समझ में आने लगेंगी। देखो एडवांस एस्टिमेट यानी कि ये जो निकाली हुई है तो ये कैसे निकाली हुई है, जब फाइनेंशियल ईयर कंप्लीट होने वाला था उसके दो महीने पहले, उसके दो महीने पहले का आंकड़ा है, 7 जनवरी को रिलीज करा गया आंकड़ा ये 1,50,326 रुपीस। Internationally per capita income को कंपेयर करा जा सकता है by purchasing power parity method. Purchasing power parity method compare करता है एक देश में इकोनॉमिक प्रोडक्टिविटी कितनी है या एक रीजन में कितनी है, और स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग कितना है एक कंट्री में, और इसको फिर अलग-अलग कंट्री से कंपेयर करा जाता है। इसका सिंपल सा मतलब ये होता है, यहां पर आप अलग-अलग कंट्रीज की करेंसी को लो और ये देखो कि एक बास्केट ऑफ गुड्स कितना बन सकता है उस पर्टिकुलर करेंसी में। एक मिनट दो मुझे जरा, अभी इसको समझाता हूं मैं, हमेशा के लिए याद हो जाएगा। ये जो टास्क होता है कंपैरेटिव एनालिसिस का अक्रॉस कंट्रीज, अब ये कोई इजी टास्क तो है नहीं, क्योंकि यहां पर हमें National Income अक्रॉस नेशंस देखनी है। और ये जो चीज होती है परचेजिंग पावर पैरिटी मेथड से कैलकुलेट करना अलग-अलग कंट्रीज में सिटीजन के स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग को और इकोनॉमिक प्रोडक्टिविटी को, ये एक सही चीज नहीं मानी जाती है पर कैपिटा इनकम को कैलकुलेट करने के लिए। अब मैं आपको बास्केट ऑफ गुड्स समझाता हूं ये क्या है और परचेसिंग पावर पैरिटी क्या होता है। ये कंसेप्ट कुछ नहीं कहता है, बहुत इजी सा कंसेप्ट है। ये कंसेप्ट सिर्फ इतनी बात करता है, परचेजिंग पावर पैरिटी क्या है, ये एक चीज ये देखता है, ये कंसेप्ट ये देखता है, आप ना आ, ये नहीं, आप ना अमेरिका गए हो और वहां पर किसी दुकान में घुस गए आप। इंडिया में जो आप 500 रुपए लेकर घुसते हो और उस, उस, अ, अमेरिका में जिस दुकान में आप कुछ 500 रुपए के कन्वर्ट करके कुछ डॉलर जो लेकर घुसोगे, तो इंडिया में आपके 500 रुपए में कितना सामान आ जाता है, आपकी परचेजिंग पावर भारत में कितनी है, और यही 500 रुपए लेकर अगर आप अमेरिका में जाओ तो वहां पर चीज महंगी कितनी है और सस्ती कितनी है। अब मुझे एक बात बताओ, वहां पर ऑब्वियस सी बात है सिर्फ इतने गुड आएंगे, और इंडिया में हो सकता है इतने गुड आए 500 रुपए में। हमारे 500 रुपए इसका मतलब अमेरिका के हिसाब से वीक हैं, वीक इन द सेंस कि वो रुपए पांच, वो करेंसी वीक नहीं है। यहां पर ये चीज ये दिखाता है कि हम ना डेवलपिंग कंट्री से ये चीज हमें परचेजिंग पावर पैरिटी हमें औकात दिखा देता है कि हमारे देश में भैया अब 500 रुपए से ज्यादा भाई मैं तो खर्चा कर नहीं सकता एक दिन के अंदर ग्रोसरी स्टोर्स वगैरह में जाकर सामान, क्योंकि मेरे देश में तो दूध भी आ जाता है, राशन भी आ जाता है, सब कुछ आ जाता है, और जो बचे हुए पैसे होते हैं तो मेरा उसमें जो सामान होता है, कोई खाना पीना है, कोई नमकीन है, कुछ कुछ भी है, कोई केक लेना है, कोई बिस्किट लेनी है, कोई ओ-, ओरियो बिस्किट लेनी है, कोई ड्रिंक लेनी है, सॉफ्ट ड्रिंक वगैरह, ये सारी चीज़ें मेरे उसमें आ जाती हैं। लेकिन अमेरिका के उसमें तो यार मेरे पास दो, दो ही सामान आ पाए हैं। ये चीज़ ये शो करता है कि 500 रुपये से ज़्यादा तो पर्सन खर्च कर, कर सकता नहीं है फॉर एग्जाम्पल अपनी करंट इनकम के हिसाब से, कि अमेरिका जैसी कंट्रीज में जो उसके 500 रुपये में वो वीक हैं, क्योंकि उसको जितने गुड्स 500 रुपये इंडिया 500 रुपये देकर इंडिया में मिल जा रहे हैं उतने अमेरिका में नहीं मिल रहे हैं।
अब समझ गए बास्केट ऑफ गुड्स और परचेजिंग पावर पैरिटी और एक कंपैरेटिव एनालिसिस अलग अलग कंट्रीज के स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग का। अब मुझे बताओ, इसी से देख, इसी से पता नहीं लग जाएगा कि लोगों की इकोनॉमिक, उस कंट्री की इकोनॉमिक प्रोडक्टिविटी और लोगों की स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग कितनी है एक पर्टिकुलर देश में, बताओ जरा। लेकिन ये एक अच्छा तरीका और ईजी वे नहीं माना जाता। This, this analysis is not easy per capita income को देखने के लिए। क्यों? इसको भी देखते हैं। बाहर की कंट्री से इंप्रेस होने की जरूरत नहीं है। जितने लोग यहां पर स्टूडेंट वीजा लेकर जाते हैं ना, वो उधर के संडास साफ कर रहे होते हैं और कुछ नहीं कर रहे होते हैं। जो चीज हमें लग रही है ना कि वहां पर सौ डॉलर है, तो वो उधर के लोगों की स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग ही तो फिर वैसे ही होते हैं। अमेरिका का एक एक बच्चा कोई फरारी और वो प्राइवेट जेट में थोड़ी ना घूम रहा है। पॉवर्टी वहां डेवलप, डेवलप्ड कंट्री है, मोस्ट डेवलप्ड कंट्री है मान लिया, लेकिन फिर भी ऐसा नहीं कि वहां पॉवर्टी नहीं है, चोरी चकारी नहीं होती, ये चीज है। तो वहां के लोगों के हिसाब से अगर आप ये सोच रहे हो कि पांच सौ रुपये आपके वीक पड़ गए, तो आप वहां एक महीने के बाद कोई भी छोटा मोटा काम करने के लिए, करने के बाद, फॉर एग्जाम्पल के एफ सी मैकडी में कु-, आ, कुछ काम करना, मॉल में जाकर पार्ट टाइम सेलर बनकर आना, किसी दुकान या किसी स्टोर में काम करना, गाड़ी साफ करने वाला बनना, अखबार फेंकने वाला बनना, वहां पर इन सब कामों को अच्छा माना जाता है कि पर्सन एटलीस्ट अपने पैरों पर तो खड़ा हुआ है, कमा तो रहा है। लेकिन उसके हिसाब से ऐसा थोड़ी ना कि आप अखबार बेच बेच कर अमेरिका में एक विला बनवा लोगे, ट्रंप के घर के सामने एक अपना घर खड़ा कर दोगे, क्योंकि वहां के हिसाब से जो आपको इनकम मिलेगी तो वो देश महंगा है, वो जगह महंगी है। अब कई लोग ये सोचते हैं कि दिल्ली में हर चीज के इतनी इतनी ज्यादा सैलरी मिलती है, वो मिलती है, लेकिन दिल्ली में फिर रहने के खर्चे भी तो हैं जो रूरल एरियाज में, कंट्री साइड एरियाज में या विलेजेस वगैरह में आपको नहीं इतने खर्चे हैं। वहां इनकम अगर कम है तो खर्चे भी कम है, ये चीज है। अब जैसे अभिषेक आप बताओ, आप जो किराए का घर लेकर रहते हो कितने का है वो आप बताओ? ढाई हजार में। प्रिया जो दिल्ली में करोल बाग में तैयारी करने के लिए रुकी हुई है वो तीस हजार रुपए का घर लेकर रहती है। इतने में तो आप तैयारी कर भी लो और अपने गांव को भी करवा दो तैयारी, समझ गए आप? लेकिन एक बात याद रखना, ये परचेजिंग पावर पैरिटी और बास्केट ऑफ गुड्स का कंसेप्ट ना इंटरनेशनल कंपैरिजन के लिए यूज होता है। अभी जैसे मैंने आपका और प्रिया का बता दिया, ये एक एग्जाम्पल के तौर पर था, लेकिन ये इंटरनेशनल यूज होता है। डिफरेंट कंट्रीज की यहाँ पर इकोनॉमिक प्रोडक्टिविटी और उन कंट्रीज में रहने वाले लोगों का स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग देखा जाता है। क्या ये वाली बात सबको क्लियर हुई? And don't worry, this is not the first and the last time we are discussing this concept here, purchasing power parity वाला आने वाले चैप्टर्स में मिलेगा फिर से, अभी और आएगा। Role of measuring national income, National income को कैलकुलेट करना ये दिखाता है हमें कि एक तो इकोनॉमिक ग्रोथ का पैरामीटर से पता लगता है, ताकि हम इजी तरीके से समझ सकें क्या ये एडिक्वेट है या फिर नहीं है, कि जो इकोनॉमी के हमने जो ऑब्जेक्टिव्स बना रखे हैं लीडर्स ने, फॉर एग्जांपल जब फाइव ईयर प्लान चलते थे या फिर अब जैसे लॉन्ग टर्म प्लान चलता है, पर्सपेक्टिव प्लान चलता है, उसमें क्या वो इकोनॉमिक ग्रोथ इस हिसाब से हो रही है कि जो ऑब्जेक्टिव ऑब्जेक्टिव सोच रखे हैं वो अचीव हो पा रहे हैं कि नहीं हो पा रहे हैं। ये हमें ये दिखाता है कि इकोनॉमी की जो पोटेंशियल है, इकोनॉमी अपने फुल पोटेंशियल पे काम कर रही है कि नहीं कर रही है, और अगर नहीं कर रही है तो उसके लिए हमें नए एम्स एंड ऑब्जेक्टिव्स मेजर्स लेने की क्या ज़रूरत है। National Income का जो डेटा होता है वो लीडर्स को, सरकार को स्टेप्स लेने पर मजबूर करता है कि सरकार जो है इनकम डिस्ट्रीब्यूशन जो है अमीर और गरीब के बीच में, उनमें इनइक्वालिटीज़ को रिड्यूस करे। National Income हमें यह बताता है कि सरकार के पास अगर पिछले साल के कंपैरिजन में अगर रेवेन्यू कम प्राप्त हुआ है तो टैक्स रेवेन्यू कैसे हमें बढ़ाना है या कम करना है, या फिर टैक्स की चोरी जो हो रही है उसके लिए क्या हमें स्टेप्स लेने चाहिए। ये हेल्प करता है कॉर्पोरेट सेक्टर को कि वो अपने बिजनेस एक्टिविटीज़ और इन्वेस्टमेंट को प्लान कर सकें। National Income के जो फिगर्स हैं वो हमें एक आइडिया देते हैं कि देश में पिछले साल के कंपैरिजन में और कुछ पिछले डिकेड या बहुत सारे सालों के कंपैरिजन में महंगाई बहुत ज़्यादा बढ़ी है, एवरेज रेट पर बढ़ी है, या फिर चीज़ें कुछ कुछ सस्ती भी हुई हैं। और National Income के जो फिगर्स हैं वो हमें हेल्प करते हैं हमारी कंट्री में जो एक पर्टिकुलर नोट को खर्च करके जितने basket of goods and services आ सकते हैं, दूसरी कंट्री में इसका क्या आंकड़ा है। दूसरी कंट्री का रहने के लिए आइडल कंट्रीज हैं, वहाँ पर स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग लोगों का आइडल है, या फिर हमारी कंट्री सिर्फ ऐसी है कि यहाँ पर महंगाई बहुत ज़्यादा है या फिर ये सस्ती कंट्री है। अलग अलग कंट्रीज में इकोनॉमिक प्रोडक्टिविटी और स्टैंडर्ड ऑफ लेवल को पता लगाने का कंपैरेटिव एनालिसिस एक कंट्री के National Income के डेटा के बेसिस पर करा जा सकता है। कुछ कुछ लिमिटेशंस भी हैं National Income की मेजरमेंट में, इसको हमने पढ़ा था सीवी सचदेवा में ग्रीन जीडीपी वगैरह की फॉर्म में। National Income मेजर करती है डोमेस्टिक परफॉर्म डोमेस्टिक इकोनॉमिक परफॉर्मेंस ही सिर्फ एक कंट्री की, ये सोशल वेलफेयर को मेजर नहीं करती है। आइडियली वैसे तो दोनों चीजें पॉजिटिवली कोरिलेटेड है कि यहाँ पर राइटर आपसे बोल रहा है कि बोल रहा है कि समझने वाला ये समझेगा कि एक देश की जब जीडीपी बढ़ रही है तो वहां पर सोशल वेलफेयर भी बढ़ेगा लोगों का, सोशल तरीके से विकास भी होगा। लेकिन ऐसा जरूरी नहीं होता है। इनकम इनइक्वालिटी जो है वो छुप जाती है इस रिसोर्स डिस्ट्रीब्यूशन के चक्कर में। वर्ल्ड में मनरेगा हमारा सबसे बड़ा प्रोग्राम है, मिड डे मील स्कीम हमारा सबसे बड़ा प्रोग्राम है रोजगार के लिए और बच्चों को खाना देने के लिए। स्कूल डिस्ट्रीब्यूशन प्रोग्राम में सबसे बड़ा प्रोग्राम हमारा है ये मिड डे मील स्कीम।
लेकिन क्या हम इस गोल को अचीव कर पाए हैं? सोशल वेलफेयर, क्या हर एक बच्चा हमारे देश में प्रधानमंत्री, मुख्यमंत्री, IAS, आईपीएस बनता है क्या? सारे लोग आईआईटी और नीट में निकल जाते हैं क्या? डॉक्टर और इंजीनियर भर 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 के हमारे लोग में देश में है क्या? हमारे देश में कोई गोल्ड मेडलिस्ट क्या सबकी सबकी नौकरी लग जाती है क्या? सबके करोड़ों के पैकेज हैं क्या? और अगर ऐसा है तो इकोनॉमी से फिर ब्रेन ड्रेन क्यों हो रहा है? ब्रेन ड्रेन एक कंसेप्ट होता है इकोनॉमी का, जो कि ये बोलता है जब आपके देश में जो ह्यूमन रिसोर्स होते हैं, जो लोग होते हैं, अच्छा खासा पढ़ाई करने के, खर्चा करने के बाद भी जब एक अच्छी नौकरी ना प्राप्त कर सके अपने मनपसंद की मर्जी की, और वही चीज़ उनको दूसरी कंट्री ऑफर कर रही हो, तो इस देश का लगाव खत्म होकर वो दूसरे देश चले जाते हैं और फिर वो कभी वापस नहीं आते। लाइक अमेरिका, उधर की Silicon Valley, Microsoft, Facebook, Yahoo, Google में काम करने वाला पूरा पूरा staff, most of the people are of Indian origin. Pepsi की सीईओ, ये सारे लोग बाहर जाने पर इसलिए मजबूर हो गए क्योंकि ये देश उनकी पोटेंशियल को रिकॉग्नाइज कर पे रिकॉग्नाइज करने के बावजूद भी उनको उतनी इनफ जॉब नहीं दे पाया जितनी उनको दूसरी कंट्री उनकी स्किल पर स्किल के बेसिस पर ऑफर कर रही थी। और हर एक इंसान फिर एक टाइम के बाद अपनी देशभक्ति को छोड़कर अपने बारे में सोचता ही है। इस चीज़ को अगर हमें रोकना है तो हमें ऑब्वियसली बात है सरकार को एक अच्छे स्टेप्स लेने चाहिए, क्योंकि बात यहाँ पर इस वाले पॉइंट पर बात हमारी नहीं आती। हमने जो करना था, जितना पढ़ना था, जो करना था वो कर लिया। सरकार को पोटेंशियल हमारी रियलाइज होनी चाहिए। जापान जैसी कंट्री, अगर आप हमारी कंट्री में 85% 90% लाते हो, कोई वैल्यू नहीं होती, डीयू में एडमिशन नहीं होता 95 से कम में। मैं हिंदू कॉलेज में था, 98.75 कट ऑफ निकली थी और मेरे 98.75 आए थे और फर्स्ट कट ऑफ में लिस्ट क्लोज हो गई थी। लेकिन क्या इसके लिए कोई रिवॉर्ड मुझे मिल गया, कोई नौकरी मुझे ऑफर करी गई क्या? नहीं। यही अगर मैं जापान में होता तो अरबों खरबों अरबपति खरबपति बन गया होता मैं ग्रेजुएशन तक। और जापान में सबसे बड़ी बात है, रेगुलर एग्जाम्स नहीं होते, चाहे वो कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स हो चाहे किसी भी चीज़ के हो, रिटन एग्जाम्स नहीं होते। लेकिन क्या उनकी कंट्री फिर प्रोग्रेस नहीं कर रही? क्या वहां पर आदमी अनपढ़ है? बिल्कुल नहीं। They believe कि किताबी ज्ञान से ज़्यादा जो रियल ज़िंदगी का ज्ञान है वो ज़्यादा लोगों को देना चाहिए बचपन से ही। और यही रीज़न है कि जापान के पास आज भी को, कोई परमानेंट आर्मी नहीं है। जापान को अपने ऊपर भरोसा है। जैसे जहाँ पर महाराष्ट्र में शनि शिंगणापुर है, तो वहाँ पर मैंने सुना है कि लोग दरवा, वहाँ दरवाजे नहीं है घरों में बहुत सारे, क्योंकि लोगों को विश्वास है चोरी नहीं होती। ऐसे ही जापान को विश्वास है कि कोई हमसे बढ़ेगा नहीं। और जापान ने क्या क्या अचीव कर रखा है, चावल की कमी थी तो प्लास्टिक का चावल बनाया जो कि खाने के लिए इतना बेहतरीन था कि ताकि इंपोर्ट ना करवाना पड़े। और टेक्नोलॉजी के मामले में जापान का कहना क्या, very peaceful country, crime rate almost negligible.
So even the social sector spending distribution may be skewed. हम लोग डिजास्टर मैनेजमेंट में एक चीज पढ़ेंगे जापान के बारे में, या आप बात यहीं पर नोट डाउन कर लो। आपने एक बैलून देखे होंगे पहाड़ों पर जाकर या कहीं पर भी, जिसके अंदर कपल्स को या बच्चों को घुसा दिया जाता है, बहुत बड़ा सा वो बैलून होता है, उसको रोल करा जाता है और आप रोल करते करते अंदर अंदर आप उसमें घूमते हो, ट्रांसपेरेंट बड़ा सा बैलून होता है, आपने देखा होगा उसको टीवी पे। जब जापान अर्थक्वेक प्रोन देश है, सुनामी वगैरह ये सब बहुत कुछ आता रहता है, वॉल्केनो और आता रहता है, और जापान में तो बहुत ही ज़्यादा वॉल्केनो का जिक्र होता ही है। तो ये अर्थक्वेक, वॉल्केनो, सुनामी वगैरह ये जितनी भी डिस्टर्बेंसेस, प्राकृतिक आपदाएं होती हैं, तो जब ये सुनामी वगैरह या फिर कुछ ऐसी दिक्कतें होती हैं तो जापान उन्हीं रोटेटिंग बैलून्स में भर भर कर लोगों को फेंकता है। And this is the step that we can adopt कि डिजास्टर मैनेजमेंट में जब भी हम कुछ कोस्टल रीजन में रहने वाले लोगों के लिए जब लिखेंगे कि एकदम से जब वहाँ पर आ जाए तो सरकारी एजेंसीज इतनी जल्दी उनकी मदद करने नहीं पहुँच पाती, तो उनके लिए क्या करना चाहिए? बोट और उससे लाइफ गार्ड से उससे कुछ नहीं होता। हमारे देश का तो एक उल्लू सा बंदा कोकोनट के ट्री पर बैठा हुआ मिलता है जब भी सुनामी की लहरें ऐसा कुछ आती हैं। उनके लिए ऐसे बैलून्स का प्रावधान हमें करना चाहिए, क्योंकि उस केस में ना हेलीकॉप्टर से किसी को उठाना आसान है, ना उनको इवैक्यूएट करना इतना आसान है। जापान की सरकार की एजेंसीज उनको भर भर कर ऐसे लोगों को डाल डाल कर बैलून में पहले फेंक देती हैं ओशन में, उसके बाद जब मामला शांत हो जाता है तब उनको वापस ला दिया जाता है, क्योंकि जान रहेगी तब तो जहान रहेगा, जान है तो जहान है, वरना सबको जीते जी शमशान है। It does not capture the non market transaction like service of the home makers. एक वाइफ कितनी मेहनत करती है, मैंने बताया था इसके बारे में, लेकिन उसको कोई भी पे नहीं करा जाता। नेशनल इनकम इन सब चीज़ों की तरफ ध्यान नहीं देता। बार्टर बेस्ड एक्टिविटीज स्टिल गाँव में चलती हैं। मैंने आपको बताया था जब डीमोनेटाइजेशन हुआ था तो यूपी के यूपी की एक केस स्टडी आई थी और एक कर्नाटका की आई थिंक आई थी। वहां पर गांव में लोगों ने करेंसी सिस्टम से विश्वास उठाकर लगातार तीन महीने तक बार्टर सिस्टम स्टार्ट कर दिया था, जो कि बरसों पहले बंद हो चुका है। इन सब चीज़ों का ध्यान नहीं रखता कि लोग आज भी ये सब करने पे मजबूर क्यों हो जाते हैं। नेशनल इनकम का कंसेप्ट, ये हम लिमिटेशंस पढ़ रहे हैं, ड्रॉबैक्स पढ़ रहे हैं। National income does not take into account negative externalities of economic growth. जहां पर जब इकोनॉमिक ग्रोथ हम अचीव करने जाते हैं तो पर्यावरण को कितना नुकसान होता है, इस चीज के बारे में कभी बात नहीं करी जाती नेशनल इनकम के कंसेप्ट में। ज्यादा मैन्युफैक्चरिंग एक्टिविटीज होने का यह मतलब होता है इकोनॉमी में ऐसा लगता है कि लोगों को रोजगार मिलेगा, ये तो अच्छी चीज है, बेरोजगारी दूर होएगी। लेकिन जब पर्यावरण अपने चरम सीमा पर बोलेगा और जब प्राकृतिक आपदाएं आएंगी तब लोगों ने जितना कमाया होगा वो चला भी जाएगा उतना।
लोगों के जो कार्बन डाइऑक्साइड वगैरह इन सब की वजह से, पॉल्यूशन की वजह से जो फेफड़े खराब होंगे, हॉस्पिटल में जब वो भर्ती होंगे, कैंसर से लोग मरेंगे, तो out of the pocket expenditure होने की वजह से जितना कमाया होगा वो वैसे भी निकल जाना है। इकोनॉमिक ग्रोथ घुमा फिरा कर वहीं आ जाएगी। इन सब के बारे में लेकिन बात नहीं करी जाती है। और inclusion and exclusion of certain items in national income accounting, इसकी वजह से कभी कभार गलत रिजल्ट्स भी आ जाते हैं, क्योंकि डेटा कलेक्शन में दिक्कत है। यानी कि जो डेटा कलेक्शन एजेंसीज हैं, एनएसओ वगैरह, उनको थोड़ा सा मैन पावर को बढ़ाने के लिए स्किल डेवलप करने की ज़रूरत है खुद में भी और मैन पावर और जिनको वो हायर करते हैं। Ministry of statistics and programme implementation की जो रिपोर्ट है और इकोनॉमिक सर्वे के कुछ आंकड़े हैं, तो वो हमें बताते हैं जीडीपी एट करंट प्राइसेस वगैरह ये सब कितना चल रहा है। ये आप आंकड़े छोड़ो, या हम नए इकोनॉमिक सर्वे से देखेंगे, इस पर फोकस करो आप। जीडीपी एट करंट प्राइसेस हमारे देश में क्या बढ़ रही है क्या? हाँ, 17.6% से बढ़ रही है। जीडीपी एट कांस्टेंट प्राइसेस बढ़ रही है? हाँ, 9.2% से। Real gross value added basic prices पर बढ़ रहा है क्या? जी हाँ, 8.6%। और nominal GVA at basic prices क्या बढ़ रहा है? जी हाँ, 17.4%। और सबसे ज़्यादा इनमें से क्या बढ़ रहा है? GDP at current prices. Per capita annual net national income at current prices पूरे साल में ओवरऑल फिगर कोई बढ़ रहा है क्या? जी हाँ, एवरीथिंग इज इंक्रीज। तो ये चीज़ याद रखना, जब भी एग्जाम में कोई चीज़ है कि इतने इतने से डिक्रीज हो गया, ये पहले बढ़ा वो कम हो गया, आप सारे स्टेटमेंट्स में बस पॉजिटिविटी देखना कि हर चीज़ बड़ी है, बड़ी है, बड़ी और अल्टीमेटली इंक्रीज हुई है। ये वेरियस सेक्टर्स में ग्रोथ कैसी रही? प्राइमरी सेक्टर क्या प्रीवियस ईयर से क्या बढ़ा है? जी हाँ बढ़ा है। कोविड टाइम से 0.3% बढ़ा है, लेकिन बढ़ा है। Secondary sector, manufacturing sector minus में ग्रोथ हो गई थी, सब कुछ बंद हो गया था दुनिया के अंदर, सारी मैन्युफैक्चरिंग एक्टिविटीज वगैरह, सारे मशीन, पावर प्लांट सब कुछ बंद, लेकिन अब 11.8% ये भी बढ़ा है। टर्शरी सेक्टर, सर्विस सेक्टर, लोग जॉब वगैरह पे नहीं जा पा रहे थे, नेगेटिव हो गया था, वर्क फ्रॉम होम पे वर्क फ्रॉम होम के नाम पे लोगों का काटा जा रहा था, लेकिन अब वो माइनस एट पॉइंट फोर परसेंट था और ये प्लस एट पॉइंट टू परसेंट हो गया, बढ़ा है। और ओवरऑल कोविड के टाइम पर minus six point two percent growth हमारी चली गई थी जीवीए, और अब वो एट पॉइंट सिक्स परसेंट हो गई, तो ओवरऑल ये चीज़ भी बढ़ी है। प्राइमरी सेक्टर स्पेशली एग्रीकल्चर जो सेक्टर है वो सबसे लीस्ट इंपैक्ट हुआ था पेंडेमिक रिलेटेड डिस्ट्रप्शन से, यानी कि कोविड नाइन्टीन से, क्योंकि यहाँ पर गवर्नमेंट ने बड़ा सपोर्ट करा था, अच्छी पॉलिसी चलाई थी और उस टाइम पर हार्वेस्टिंग बहुत अच्छी हुई थी बारिश की वजह से। इंडस्ट्रियल सेक्टर जो है it went through a big swing in post Covid period. जितना वो नेगेटिव था उतना ही वो पॉजिटिव हो गया, 100% रिकवरी आ गई इसके अंदर। इंडस्ट्रियल सेक्टर सेवन माइनस सेवन परसेंट था, उससे भी ज्यादा बढ़ गया। और ये चीज याद रखना, हम जो ट्रेडिंग करते हैं उसमें जब हम सेक्टर एनालिसिस करेंगे तब आप देखोगे कि बड़े सारे सेक्टर्स कोविड के टाइम पर जब उनके अंदर एक रेड कैंडल बनी, जब वो नीचे गए तो कैसे वो अलग अलग sectors, Tata Motors, Tata Steel, Coal India, ये सारे के सारे कैसे रिकवर कर गए और ऑल टाइम हाई पे चले गए वो स्टॉक्स, वो शेयर्स। ये हम देखेंगे और इनसे आप पता लगा पाओगे। तो ऐसा कुछ नहीं होता है कि ट्रेडिंग जो है वो एक कोई अलग चीज़ है, वो हमारी इकॉनमी का ही पार्ट है, वही कंपनियां हैं जिसके बारे में हम सुनते रहते हैं, बस हम उनको समझना नहीं चाहते, इसलिए हमारे पास पैसे नहीं आते। Industrial sector, it went through a big swing in the post COVID period. Manufacturing, construction, mining सब सेक्टर, ये सारे के सारे दोबारा जितने डूबे थे उतने ही उठ गए। और यही चीज़ आप पता लगा सकते हो, जो मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर और जो कंस्ट्रक्शन और माइनिंग सेक्टर के जो शेयर्स हैं, जो स्टॉक्स हैं, वो रिकवर कर गए। और जो बेसिक सर्विसेज की डिस्ट्रप्शन थी like electricity and water supply lockdown के टाइम पे, ये भी रिकवर कर गई। सर्विस सेक्टर जो कि उसका जो कंट्रीब्यूशन रहता है वो इतना रहता है, it is more than half of the Indian economy, and ये सबसे ज़्यादा अफेक्ट होने वाला सेक्टर था कोविड रिलेटेड रिस्ट्रिक्शंस की वजह से। लोग काम वगैरह पे नहीं जा पा रहे थे, उनकी इनकम जीरो हो गई थी। हाउएवर डिस्टेंस एनेबल्ड सर्विसेज, वही पागल बनाने वाली बात है, वर्क फ्रॉम होम, इस इसकी वजह से कुछ ना कुछ पॉजिटिव ट्रेंड आए हैं। लेकिन वर्क फ्रॉम होम ऐसा नहीं है, लेकिन कई लोगों को फिर ना अपना इंडिपेंडेंट स्टेटस जैसे याद आ गया। जैसे उस टाइम तक पहले मैं भी बहुत ऑफलाइन पढ़ाता था, तो मैं भी डिपेंडेंट रहता था स्कूल के बच्चों पे, या फिर कोई ऑफलाइन मेरे पास यूपीएससी के स्टूडेंट्स आ जाएं, लेकिन वो सारे दिल्ली के आसपास ही रहते थे। When I shifted to online, तो my income also boomed like somewhat नब्बे गुना सौ गुना इनकम हो गई मेरी उसकी वजह से। ऑल ओवर इंडिया से लोग जुड़ गए, चैनल खुल गया, रेवेन्यू आ गया। और यहाँ पर सिर्फ अभी तक दिल्ली वाले मुझे सुनते थे, अब मुझे पूरा इंडिया सुनता है मेरे चैनल के थ्रू। तो ये कुछ पॉजिटिव ट्रेंड्स हैं। और इसी टाइम पर ऑनलाइन एजुकेशन और डिस्टेंस एजुकेशन स्टार्ट हुई, जो बूम हुई है। और यहीं पर आप देखोगे कि लोगों ने सोचा कि अब सिर्फ एक ही टाइम, उस, उस टाइम पर एक ही काम चल रहा था, दैट वाज ट्रेडिंग मार्केट्स। तो इस टाइम पर 90,000% डीमैट अकाउंट्स खुले हैं इंडिया में। चाहे भले किसी को ट्रेडिंग करना ना आता हो, लेकिन लोगों ने सोचा कि यहाँ पर कुछ पैसा डालकर एटलीस्ट घर चल सकता है, या ये मार्केट हमें पैसा कमा कर दे सकती है। और मैं हमेशा बोलता हूँ ये चीज़ें अगर पहले पता हो तो घर चलना आसान हो जाता है। Thank you very much for discussion. अगले लेक्चर में बात करेंगे शेप्स ऑफ इकोनॉमिक रिकवरी की।